नमस्कार दोस्तों D5 चैनल हिंदी देख रहे सभी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदू स्वाक्त करता हूँ हिंदू धर में सूरे ग्रह को आत्मा का कार्क माना गया है इतना ही नहीं सूरे को देवता के रूप में भी पूजा जाता है पूर्व दिशा को सूरे देव के उदे का मार्ग माना गया है जो स्वेम, शक्ती और जीवन का परतीक माना जाता है सदियों से सूरे को अरग देने की परंपरा जारी है सूरे को अरग देने की परंपरा को कई वहम की श्रेनी में रखते हैं जो सत्य से कोसों दूर है क्योंकि सूरे को अर्ग देने की प्रथा को तो अब विज्ञान ने इनसान के लिए हितकारी स्विकार कर लिया है आईए आपको सूरे को अर्ग देने के बार में विस्तार से जानकारी प्रदान करते हैं भगवान शरी राम दानवीर करन भी करते थे नीमित सूरे अर्ग भगवान शरी विश्णू के शटे अवतार भगवान शरी राम हर दिन सूरे की पूजा करने के बाद सूरे को अर्ग देते थे इसके लावा महाभरत काल में दानवीर करन भी नदी किनारे पहुँचकर सूरे की पूजा करते थे और सूरे के जल का अरह देते थे सूरे के परकास से होती है धरती पर दिन की शुरुआत व्यग्यानिक दिश्टी से सूरे एक आग का गोला है सूरे के परकाश से ही इस धर्ती पर दिन की शुरुआत होती है सूरे का परकाश सिर्फ मानम के लिए नहीं बलकि जीव जन्तूं और पेड़ पौधों के जीवत रहन के लिए भी एहम भूमिका निभाता है सूरे की उर्जा ना मिलने से पेड़ पौधे अपने भोजन का अंद्रमान नहीं कर पाएंगे सूरे इस धर्ती से लगवग 15 करोड किलो मिटर की दूरी पर है सूरे का परकाश धर्ती पर करीब 8 मिनिट और 19 सेकिंड में पहुँचता है सूरे अर्ग से होता है धर्म और स्वास्ते लाब सूरे अर्ग से आत्म शुधी और आत्म बलप्राप्त होता है सूरे को जल देने से धर्म स्वास्ते लाब मिलता है नेमित रूप में जल देने से सूरे का परभाव शरीर में बढ़ता है कारग शेतर में इसका आपको लाब मिलता है इंसान की तरक्की होती है सूरे को जल चड़ाने का सीधा असर हमारे वेक्तेतों पर पड़ता है क्योंकि सूरे सभी ग्रहों का स्वामी है इसलिए ग्रहों का स्वामी यदि परसन हो जाए तो सभी ग्रय अपने आप ही कृपा बरसा देते हैं पुरानों में तो सूरे की उपासना को सभी रोगों का निवार्ण माना गया है सूरे को जल अरग देने के नियम सूरे को जल का अरग देने के लिए भी नियम बनाए गये हैं सनान करने के बाद सूरे को तांबे के बरतन से जल अर्पित करना चाहिए। सूरे को जल देने से पहले जल में चुटकी भर रॉली या लाल चंदन, चावल और लाल पुश्प जरूर मिलाएं। तांबे के लोटे में भरे जल को सूरे को साथ बार अर्पित करना चाहिए जल चढ़ाते समें दोनों हाथों से लोटे को पकड़ कर रखना चाहिए लोटे में से निकलती जल की धार से सूरे की किरनों को जरूर देखना चाहिए जल कारग पूर्व दिशा की और मुख करके ही करना चाहिए जल चड़ाते समें जमीन पर गिरा हुआ जल आपके पैरों तक नहीं पहुंचना चाहिए किसी ऐसी जगह से सूरे को जल चड़ाई यहाँ से सूरे को अर्पित किया गया जल किसी के पैरों में ना आए जल चड़ाते समय सूरे मंतर ओम सूरे नमह का जाप जरूर करें यदि हो सके तो इस दरान लाल वस्तर धार्न करें क्या है सूरे को जल चड़ाने के विग्यानिक कार्ण सूरे को जल चड़ाना हमारे शरीर पर सिधा असर डालता है सुबा उक्ते सुरे को जल चड़ाने का सिधा असर हमारे स्वस्ते पर बहुत ही लाबकारी पर भाव डालता है सुबा सुबा की हवा और उक्ते सुरे की किरने हमारी तवचा पर पड़ती है तो हमारी तौचा दमक उठती है और हमारे चेहरे पर तेज दिखाई देता है साथ ही आँखों के जोती को बेहतर बनाती है पानी के बीच से होकर आने वाली सूरे की किरनों से जो रंग निकलते हैं वह हमारे स्वास्तों को बेहतर बनाते है सूरे की रोशनी से हमारे शरीर को विटामिन डी मिलता है जो हमारी हड़ियों को मजबूती परदान करता है सूरे की किरने हमारे शरीर के हानी कारक ततों को नश्ट कर देती है इतना ही नहीं नकरातमक उर्जा भी दूर होती है अर्ग देने के क्या है लाब? जोतिश के अनसार जिन लोगों की कुंडली में सूरे कमजोर होता है जिन में आतम विश्वाश की कमी होती है जो लोग भीड से घवराते हैं नकरातमक सोच रखते हैं अग्यात भै की आशंका रखने वाले लोग सुभा सूरे को जल अरपित करें इससे उक्तसमस्याओं का समा कर देती है इससे हमारी बाड़ी में रिजिस्टेंस भी बढ़ती है योग में सूरे नमसकार मुद्रा भी इसका एक हिस्सा है योग मुद्रा में सूरे नमसकार करने से हम में एकागरता बढ़ती है रीर की हड़ी में आई समस्याओं सहत कई बीमारियां अपने आप ही दू पुबदान देता है तो दोस्तो यह थी सूरे को अर्ग देने के नेमों से जुड़ी जानकारी ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजर होंगे जुड़े रही है डी 5 चैनल हिंदी के साथ